ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ 'ਚ ਸਾਰੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ, ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ। ਅੱਜ ਦੀ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਰਤਾ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰੂਪ ਨਾਲ ਸੰਬੋਧਿਤ ਕਰਨਗੇ ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ, ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਚੁਣਾਵਾਂ ਦੇ ਇੰਚਾਰਜ ਵੀ ਰਹੇ, ਸ਼੍ਰੀ ਗਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਜੀ। ਉਹ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਰੂਪ ਨਾਲ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੌਰੇ ਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਟੌਹੜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਰਸੀ ਹੈ, ਉਸ ਬਰਸੀ ਦੇ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ 'ਚ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਸੋ ਅੱਜ ਦੀ ਇਸ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਨੂੰ ਸੰਬੋਧਿਤ ਕਰਨਗੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸ਼੍ਰੀਮਾਨ ਅਸ਼ਵਨੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ, ਕੇਂਦਰੀ ਮੰਤਰੀ ਸ਼੍ਰੀ ਸੋਮ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਜੀ, ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਰਾਜ ਸਭਾ ਲੋਕ ਸਭਾ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਾਨੀ ਮਾਨੀ ਆਵਾਜ਼ ਸ਼੍ਰੀ ਹੰਸਰਾਜ ਹੰਸ ਜੀ, ਸਾਡੇ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਸ਼੍ਰੀ ਜੀਵਨ ਗੁਪਤਾ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਰਜੇਸ਼ ਬਾਗਾ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਬਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਜੀ, ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਬੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇਤਾ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮਿਨਿਸਟਰ ਮਨੋਰੰਜਨ ਕਾਲੀਆ ਜੀ, ਸਰਬਜੀਤ ਮੱਕੜ ਜੀ, ਐਸੀ ਸਾਰੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਵੀ ਉਪਸਥਿਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਆਦਰਨੀय ਸ਼ੇਖਾਵਤ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹ ਵਿਸ਼ਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਣਗੇ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਸਵਾਲ ਲੈ ਸਕਾਂਗੇ।
क्या है भाई, चलता है क्या?
चल रहा है, चल रहा है सर, चल रहा है,
चल रहा है? आप आ रही है आप लोगों को आवाज़? आप लोगों को आनी चाहिए, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। धन्यवाद सुभाष जी। भारतीय जनता पार्टी पंजाब प्रदेश द्वारा आयोजित इस प्रेस वार्ता में मंच पर उपस्थित सूबे के प्रधान आदरणीय अश्विनी शर्मा जी, माननीय मोदी जी के मंत्रिमंडल में मेरे साथी आदरणीय सोम प्रकाश जी, संसद में हमारे साथी और इस पंजाब के हर दिल अजीज श्री हंसराज हंस जी, भारतीय जनता पार्टी के सभी वरिष्ठ कार्यकर्ता बंधुओं और आज इस प्रेस वार्ता में उपस्थित सभी पत्रकार मित्रों, मैं सभी पत्रकार मित्रों का भारतीय जनता पार्टी की तरफ से स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और आभार ज्ञापित करता हूं। मित्रों, अब से लगभग एक साल पहले पंजाब सूबे के विधानसभा के चुनाव चुनावों के दौरान अनेक बार आपसे चर्चा करने का अवसर मिला था। चुनावों के समय में बार बार हर एक बार चर्चा के समय मैंने आप सब लोगों से और आप लोगों के माध्यम से ये विषय प्रतिपादित करने की कोशिश की थी और जिस तरह का अंदेशा व्यक्त किया था कि ये गैर जिम्मेदार सरकार, अनुभवहीन सरकार यदि इस पार्टी के लोग सत्ता में आ जाते हैं और इनकी सरकार बनती है तो पंजाब जो जैसा सूबा, जो सीमावर्ती सूबा भी है और संवेदनशील सूबा भी है, इस सूबे के हालात बिगड़ करके भयावह हो सकते हैं। जिस तरह की परिस्थितियां पंजाब में थी और ये लगता था कि पंजाब बारूद के ढेर पर बैठा है, एक तरफ अलगाववाद की आग को सुलगाने के लिए षड्यंत्र किए जा रहे हैं, पंजाब में एक बार फिर वही आतंकवाद का बुरा दौर आ सके और उसके कारण से अपनी महत्वाकांक्षाओं को सिद्ध करने वाले लोग प्रयासरत हैं। दूसरी तरफ पंजाब में जिस तरह से ड्रग माफिया ने चारों दिशाओं में अपने पांव पसारे हैं और तीसरा जिस तरह से पंजाब में माफिया राज हावी हुआ है, गन कल्चर जिस तरह से पंजाब में सिर चढ़ के बोल रहा है, एक्सटॉर्शन जिस तरह से चरम सीमा पर है, यदि इस तरह इस पार्टी की सरकार बनेगी तो हालात बेकाबू हो सकते हैं और बिगड़ सकते हैं। और आज एक साल बाद आप सब लोगों के बीच में बैठ कर के मैं अपने पुराने शब्दों को एक बार आपके सामने साझा करना चाहता था। जो अंदेशा किया था कमोबेश उसी तरह के हालात बने। आप सब ने देखा किस तरह से खेल के मैदान में खेलते हुए खिलाड़ियों को गोली मारी गई। पंजाब में गीत और संगीत, राग और रंग को फैलाने वाले कलाकारों को एक्सटॉर्शन की धमकियां और उसके बाद में उनकी नृशंस हत्याएं की गई। पंजाब में जिस तरह से खुल करके ड्रग और गन इन दोनों के माफिया हावी हुए, शायद ही पंजाब का कोई व्यापारी, व्यवसायी, बिल्डर या कोई भी प्रसिद्ध व्यक्ति होगा जिसके पास में एक या एक से ज़्यादा एक्सटॉर्शन के कॉल्स नहीं आए होंगे। लेकिन सरकार लॉ एंड ऑर्डर के मामले में उस फ्रंट पर एब्सोल्युटली फेल हुई है। हाल ही में समाचार आया है कि खडूर साहब में गुरुद्वारा के ग्रंथी की टांग काट करके कुछ लोग ले गए। इससे ज़्यादा बर्बरता और नृशंसता का माहौल नहीं हो सकता।
मैं समय रहते चेत करके ये सरकार पंजाब के लॉ एंड ऑर्डर को ठीक करने के लिए काम करे, आपके माध्यम से सरकार को ये आगाह करना चाहता हूं। भारतीय जनता पार्टी निरंतर चुनाव के बाद में प्रभावी विपक्ष की पार्टी की भूमिका में काम कर रही है। चुनाव के परिणाम में हमको बेशक दो ही सीट केवल मिली है, लेकिन दो सीटें होने के बावजूद भी आज जिस तरह से पंजाब में लोगों का रुझान भारतीय जनता पार्टी की तरफ बढ़ा है, मात्र दो सीट जीने जीतने के बावजूद भी जिस तरह से निरंतर भारतीय जनता पार्टी में नए लोगों का सम्मिलित होने का क्रम अनवरत जारी है, इसी उत्साह से भारतीय जनता पार्टी दो सीटों के होते हुए भी पंजाब सूबे में प्रमुख विपक्षी पार्टी की भूमिका को निभाते हुए सरकार की हर विफलता को सड़क से सदन तक संघर्ष के विरुद्ध सड़क से सदन तक संघर्ष कर रही है। आज भी भारतीय जनता पार्टी के कुनबे में कुछ लोग और सम्मिलित होने वाले हैं। हम सबकी जानकारी में है कि जलंधर का उपचुनाव होने वाला है, तारीखें घोषित हो गई है। पार्टी पूरी ताकत के साथ में, पूरी क्षमता के साथ में जलंधर के उपचुनाव में हिस्सा लेगी और मुझे पूरा विश्वास है कि अब जिस तरह के हालात पंजाब में बने हैं और जिस तरह का मैसिव फेल्योर हर एक डिलीवरी पॉइंट पर, जितने सरकार ने वादे किए थे उन सब वादों में सरकार जिस तरह से फेल हुई है, न महिलाओं को स्टाइपेंड मिल रहा है, न युवाओं को रोजगार मिल रहा है, न लॉ एंड ऑर्डर को ठीक किया जा सका है। सरकार ने जितने भी वादे किए सब उन वादों पर के नाम पर कुछ लीपा पोती करने के अतिरिक्त सरकार और कुछ भी डिलीवर नहीं कर पाई है। और अब आशा की दृष्टि से पंजाब का आम मतदाता भारतीय जनता पार्टी की तरफ, माननीय नरेंद्र मोदी जी की तरफ देख रहा है। ऐसे में मुझे विश्वास है कि जलंधर के इस उपचुनाव में भारतीय जनता पार्टी को अब की बार बहुत अच्छा मत प्रतिशत मिलने वाला है। आप सब पत्रकार मित्रों का सहयोग हमेशा इन विषयों को लेकर के रहा है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व सर्वदूर एक ही सिद्धांत कि हम देश की एकता और अखंडता के साथ में समझौता किए बिना, देश के हितों के साथ में समझौता किए बिना ही हम सरकार चलाएंगे। हम सब ने देखा है कि किस तरह से वह जो है राष्ट्रीय परिदृश्य में सभी मोदी विरोधी ताकतें एक होकर के माननीय मोदी जी के ऊपर कीचड़ उछालने, उनके धवल चरित्र को पर कालिख पोतने का प्रयास कर रही हैं।
बार बार न्यायालय के द्वारा फटकार लगाए जाने के बावजूद भी, न्यायालय के द्वारा दंडित किए जाने के बावजूद भी न इस तरह की कुचेष्टाएं थम रही हैं। उल्टा भारत में लोकतंत्र के सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ जो न्यायपालिका की आत्मा है, उस न्याय जो लोकतंत्र की आत्मा है, उस न्यायपालिका को भी की तरफ भी उंगलियां उठा करके प्रश्न चिन्ह खड़े करने के प्रयास किए जा रहे हैं। ऐसे में हम सब की समाज के जिम्मेदार नागरिक होने के नाते ये आवश्यकता है कि इस सच को सच के रूप में लोगों के बीच में लेकर के जाएं। आप सब ने आज सुबह सुबह यहाँ आने का परिश्रम किया, उसके लिए आप सबका आभार।
कोई सवाल हो तो पूछ सकते हैं।
कोई अभी आपका कैंडिडेट कोई आपने अनाउंस नहीं किया अभी तक?
हो जाएगा। हमारे यहाँ कैंडिडेट अनाउंस करने का काम पार्लियामेंट्री बोर्ड करता है। जितने भी बाई इलेक्शंस हुए, ये प्रश्न अगर तभी खड़ा हो सकता था कि जितने बाई इलेक्शंस होने वाले हैं अभी और जो कर्नाटका के चुनाव भी इसी स्पेल में होने वाले हैं, उनको लेकर के अभी पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक नहीं हुई है। अगर सब जगह के अनाउंस हो जाते और जालंधर का नहीं हो जाता तो शायद प्रश्न हो सकता था, लेकिन अभी कहीं भी नहीं हुआ, इसलिए ये प्रश्न मुझे लगता है कि अभी अप्रासंगिक है।
सर, पंजाब में जिस तरह से आपने बताया लॉ एंड ऑर्डर को लेकर, अभी भी सिचुएशन क्या है? अमृतपाल का अगर हम बात करें उसके साथी की, तो अभी भी लगातार सर्च ऑपरेशन जारी है, लेकिन डी जी पी पंजाब कहते नजर आ रहे हैं कि पूरा लॉ एंड ऑर्डर ठीक है, पीसफुल है, किसी भी तरह से कोई डरने की जो है वो जरूरत नहीं है।
देखिए, अपने आप को अगर डी जी पी सर्टिफिकेट दें या सरकार सर्टिफिकेट दे या कोई भी व्यक्ति अपने आप को सर्टिफिकेट दे, वो सर्टिफिकेट के कोई महत्ता या जो है उसकी कोई उपयोगिता नहीं होती। समाज और पंजाब का आम नागरिक क्या महसूस करता, मैंने वो विषय आपके सामने रखा है। जैसा मैंने कहा कि अखंडता और एकता को लेकर के कहीं किसी तरह की जो है ज़ीरो टॉलरेंस की नीति माननीय मोदी जी की और भारतीय जनता पार्टी की है और हम इसमें कहीं भी किसी तरह की कोई कोताही को बर्दाश्त नहीं कर सकते। निर्दोष व्यक्ति पर कार्रवाई न हो, लेकिन जो इस तरह के दोषी हैं उनके खिलाफ निश्चित रूप से प्रभावी कार्रवाई होना ही चाहिए।
सर, मैं एक ऐड करना चाहता हूँ, जिस तरीके से अमृतपाल अब चौदह दिन हो चुके हैं, अभी तक हिरासत में नहीं लिया गया, आ, फिर उनकी एक वीडियो आती है, फिर ऑडियो आती है और उसके बाद दोबारा एक वीडियो आती है जिसमें दिखाया जाता है कि वो कॉल दे रहे हैं अपनी कि जो सारे सिख समाज जो है वो एक गुरुद्वारा में पहुंचे। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है ये साइबर सेल का भी फेलियर है, पंजाब पुलिस का भी फेलियर है कि अभी तक जो है वो लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति और ख़राब हो सकती है, उसको नहीं ठीक कर पाई?
देखिए, फेलियर की अगर हम गिनती शुरू करना शुरू करेंगे तो शायद सरकार के मुखिया से लेकर के नीचे तक सबके फेलियर में गिना सकता हूं, पर मुझे लगता है कि जो कुछ मैंने कहा है उसमें ये सब जो है मेरा भाव पहले से सम्मिलित हो गया है।
Shekhawat sahab, you said that government has completely lost grip on the law and order system. You, you said that government has completely lost its grip on the law and order Situation, and separatist forces are once again, as you had apprehended some time back, that raising their ugly head. So do you think that there is a danger that it, the state may slip back to what it has come out many decades ago?
Not myself only, or not the people of B J P only. Everybody in Punjab is scared. People of Punjab are really scared and they are feeling and they are living in the saya of dar that the older days of Punjab, when militancy was the was uh, at the peak in state of Punjab, those ugly days or those darker days should not retrieve or come back again.
Shekhawat जी, अमृतपाल के बारे में बीजेपी क्या सोचती है, बीजेपी का क्या स्टैंड है?
मैंने इतनी स्पष्टता के साथ में कहा कि जो कोई भी भारत के विरोध में, भारत को तोड़ने के विरोध में व के पक्ष में, या भारत के समाज को खंडित करने और इस जो है एकता के ताने बाने को तोड़ने के विषय में बात करता है, भारतीय जनता पार्टी का मत पहले दिन से लेकर के, जिस दिन भारतीय जनता पार्टी बनी है तब से लेकर के आज तक एकदम उसको लेकर के स्पष्ट है। हमारी जनसंघ के समय में जब स्थापना हुई थी तब जिस मूल विषय को लेकर के स्थापना हुई थी तब से लेकर के आज तक एक ही स्टैंड है, उसमें स्टैंड में कभी कोई न तो परिवर्तन हुआ है न होगा।